इंदी सिनेमा में बहुत से कलाकारों ने अपनी अदाकारी से गहरी चाप छोड़ी है। उनमें से ही एक नाम फरीदा जलाल का है। बता दे कि फरीदा जलाल का जन 14 मार्च 1949 को नई दिल्ली में हुआ था। फरीदा ने 1978 में करनाटक के रहने वाले तबरेज बर्मावर से शादी की दी जिनकी 2003 में मौत हो गई। दोनों का एक बेटा यासीन है जिसे फिल्मों से ज़्यादा लगाव नहीं है। वो पिछले पाच दसकों से लोगों का लगातार मनोरंजन कर रही है। इस दवरान उने कई ऐसी भूमिकाय भी निबाई है जिनकी यादे लोगों की जहन में आज भी ताजा है। आपको जानकर हैरानी होगी कि फरीदा के एक्टिंग करेर के शुरुवात रियालिटी शोर से हुई थी। इस प्रतियोगीता में राजश खना ने भाग लिया था। पुर्शों में उन्हें पहला स्थान मिला था। वही हिरोईन की रूप में फरीदा ने इस कॉम्पिटिशन में बाजी मारी थी। इसे जितने के बाद फरीदा जलाल की जिंदगी रातो रात बदल गई थी। इवेंग के बाद तारा जंद बढ़ जात्या ने उन्हें तक्तीर आफ़र कर दी। इस सलाम के निर्देशन में बनी इस फिल्म में फरीदा के काम को काफी पसंद किया गया था। इसके बाद फरीदा को राजश खरना के साथ भी स्क्रीन स्पेस शेर करने का मोका मिला। इस फिल्म का नाम आराध नहा था। फिल्म में उन्होंने एक्टर की मंगेतर का किरदार निबाया था। फरिदा जलाल का जन मुंबई में हुआ था और साट के दशक में उनके करियर की शुरुवात United Film Production Talent Head जीत कर हुई थी जिसे Film Fair ने स्पॉंसर किया था। उनके साथ राजश खनाने भी ये कॉंटेस्ट जीता था। इसके बाद ताराचन बढ़ जाते आने उन्हें पहली मुवी तकदीर ओफर की। बाद में फरिदा ने राजश संग आराधना मुवी में भी काम किया। फरिदा जलाल जादातर फिल्मों में मेल लीड की भेन या फिर रिजेक्टेट मंगेतर का किरदार निबाई थी। लेकिन फिमेल लीड के ओफर ही कम ही मिले। उन्हें बॉबी से पॉपिलर्टी मिली। जिसमें उन्हें ने रुशी कपूर की मांसिक रूप से बिमार मंगेतर का दमदार रोल निबाया था। असी के दशक में उन्हें बहन के बाद आंटी, माँ और दादी की किरदार आफर होने लगे। जब फरीता दलाल से एक इंटर्यू में पूछा गया था कि वो एक हीरो की बहन के रूप में कैसे टाइप काश हुई तो उन्हें नहीं जवाब में कहा था, ये सब गोपी के साथ शुरू हुआ था, जहां मुझे महां दिली कुमार के बहन का रोल आफर हुआ था। मना करने के बारे में भूल जाओ, मैंने तुरंत इस ओफर के लिए हा कर दिया था, बले ही मुझे बस जाकर सेट पर उन्हें देखने का मोका मिला हुता, तो मैं कर लेती। हिरोईन की बहन की फरीदा जाला ने आगे कहा था, एक्टरिस सिर्फ अपने गाने गाती थी, जबकि मेरे पार सभी ड्रामा वाले सिंस थे, मुझे मेरी पैचान और आवार्ड्स मिले। पारस मुवी में मैं संजी कुमार की बहन थी, लेकिन राखी दी जिन्होंने हिरोईन का किरदार निबाया था। उनके अलावा भी मेरे पास करने के लिए बहुत कुछ था, मुझे इस के लिए मेरा पहला आवार्ड मिला, फिर मुझे दूसरा आवार्ड मजबूर के लिए मिला, जो सनीम और जावेद की लिखी एक मुवी थी, जिसमें बच्चन साब मेरे भाई बने थे। यह बहुत दिलकश था, जब मुझे बहन के रूप में मजबूत किरदाल मिल रहे थे, तो मैं एक्टरेस क्यों बनना चाहोगी। जहाँ उनके पती का साबुन फैक्टरी का बिजनेस था, इनका एक बेटा है जिसका नाम यासीन है, सितमबद 2003 में तबरेज की मौत हो गई थी, अपने एक्टिंग करियर में उन्हें एक ज़्यादा तर सहायक बुमिकाहे निवाई है, मा के रोल में भी उन्हें लोगों का बाद में उन्हें दुसरा, लाडला, दिल वाले दुन्यानिया ले जाएंगे, कुछ-कुछ होता है, जैसी फिल्मों में मा बने देखा गया, फरीदा को आकरी बार साल 2020 में फिल्म जवानी जाने मन में देखा गया था, इस फिल्म में उन्हें सैफ अली खान की मा का रोल अ प्रामिल है, उन्हें दिल्वाने दुन्यानिया ले जाएंगे के लिए याद भी किया जाता है, फिल्मों के अलबा उन्हें टीवी पर भी काम किया है, वो शरारत में नजर आई थी, जो खुफ हिट हुआ था, साल 2017 में फरीदा की मौत की अफवा उटी थी, जिसकी वज़ में उनके काम के लिए जाना जाता है, वो नई दिल्ली में पैदा हुई थी, और उनकी मा ने उनका पालन पोश्टन किया था, क्योंकि जब वो दो साल की थी, तभी उनके माता-पिता अलग हो गए थे, फरीदा जलाल ने अपने करियर के शुरुआत साल 1967 में फिल्म तक्द कौम देख बाई देख और शरारत में अभी नहीं किया, 2005 में उन्होंने सैफ अलिकान और सोनाली बेंदरे के साथ मुंबई में आयोजित, पचासवे फिल्म फेर पुरोसकार की सहमेजबानी की, फरीदा जलाल की मुख्य फिल्मों में आराधना, नया रस्ता, गोपी, पार फरीदा जलाल के मुख्य सिरियल की बात करें, तो ये जो है जिन्दगी, देख बाई देख, शरारत और अम्मा जी की गली है, वो एक प्रशिक्षिक कतक नर्तकी है, इन्होंने अपने अबिने की शुरुआत साल 1963 में आई, फिल्म चोधरी का चान में एक बार कलाकार के फरीदा जलाल को मुख्य तोर पर साल 1971 में आई, फिल्म पारस, हीना, दिलवाले दिरोनिया ले जाएंगे और कुछ-कुछ होता है के लिए याद किया जाता है, इन्होंने अपने हर एक किरदार को बेकुफी निभाया, और लोगों के दिल में घर बनाया है, फरीदा जलाल कई टीवी शोज में भी अभी ने किया है, जिन में ये जो है जिन्दगी, अम्मा जी की गली, जैसे सिरियल शामिल है, लेकिन अगर बात करें इनके बेटे के बारे में, तो उसका नाम यासीन जलाल है, जो दिखने में किसी एक्टर से कम नहीं है, और काफी हैंसम है, साथ ह इनके पते की मृत्ती हो गई है, वही अगर फरीदा जलाल के आज के बारे में बात की जाए, तो दोस्तों आपको बता दे, कि फरीदा जलाल 14 साल की उम्र पार कर चुकी है, और आपको पहले के मताबिक काफी बदली हुई नजर आती है, जैसा कि आप हमारी इन तस्वीरों में देख सकते है, फरीदा जलाल 14 साल की उम्र में बुड़ाबे के दहलीज पर कदम ही रख चुकी है, हमारी इस तस्वीर में आप देख सकते है, कि वह पहले से काफी बदल गई है, लेकिन आप भी फिल्मों और सीरियोल में काम करना चाहती है, उन्होंने एक इंटर में ब किये, बाई बाई